Hello everyone, welcome to Harshita Mehndi space. आप सभी का Harshita Mehndi Space में स्वागत है। तो आज हमारे थर्टी डे सीरीज़ का जो मेहंदी वीडियो का थर्टी डे सीरीज़ है उसका आज हमारा डे ट्वेंटी है। तो अब तक हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत सारा thank you, और आगे भी हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए मेहंदी को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें एक छोटा सा फ्लावर बना के हम लोग इसको चारों तरफ से डेकोरेट करेंगे और इस डिज़ाइन को आप एज अ बॉर्डर्स यूज़ कर सकते हो, फ्रंट हैंड पे या बैक हैंड पे भी यूज़ कर सकते हो। बहुत ही बेहतरीन लुक देगा ये आपको। तो चलिए हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है तो इसी तरह हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिएगा। तो फ्लावर बनाने के बाद इसमें थोड़ी सी कुछ शेडिंग्स करते हैं हम लोग, जो कि हमारा आ, हमेशा का है कि फ्लावर बिना शेडिंग के तो अच्छा लगेगा नहीं, तो शेडिंग करते हैं। तो शेडिंग करने के बाद जो है हम इसको थोड़ा सा इसके जो आउटलाइन को है, जो हमने रेफरेंस लाइन ले रखी थी, उसको थोड़ा सा हम लोग और डार्क करते हैं ताकि वो इसके लुक को इन्हेंस करे और इसके लुक को थोड़ा कंप्लीट करे। अब शेडिंग करने के बाद जो है एक और स्पाइरल लेते हैं हम लोग और उस स्पाइरल को हम लोग छोटे-छोटे हम्प से आ, जो है उस सर्कल को पूरा कर देंगे। तो छोटे-छोटे हम्प्स हैं, जब हम लोग सर्कल पूरा कर देंगे तो इस बार जो है हमने कुछ लीफ के डिज़ाइन में कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स रखे हैं। तो वो लीफ के डिज़ाइन में ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं क्या, तो चलिए पहले हम लोग जो है लीफ के डिज़ाइन को ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद जो है लीफ के डिज़ाइन के ट्विस्ट एंड टर्न्स हम लोग देखेंगे। तो इसको एज अ पिकॉक फेदर मैंने लीफ के डिज़ाइन को रखा है और उसका शेप भी उसी आ, उसी के अकॉर्डिंग दे रखा है और उसमें जो है और जो मैंने डार्क शेड किया है वो भी एज अ पिकॉक के डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही मैंने करा है। तो अब हम लोग थोड़े से इसके लुक को और कंप्लीट करते हैं और यहाँ पे एक डिज़ाइन लेते हुए उसमें छोटे-छोटे से स्पाइरल्स बनाते हैं और स्पाइरल्स बनाने के साथ-साथ हम यहाँ पे इस डिज़ाइन की फिलिंग को कंप्लीट करेंगे। और इस डिज़ाइन की फिलिंग को कंप्लीट करने के बाद हम लोग इसमें से थोड़ी सी और लीव्स निकालेंगे, थोड़े से और वाइन्स निकालेंगे और सबसे पहले उसको निकालने से पहले हम इसको थोड़ा सा जो है वो डार्क कर लेते हैं तो ये अच्छा दिखे। अब चलिए थोड़ी सी शेडिंग करने के बाद जो है इधर एक और डिज़ाइन करा और इसकी भी हम लोग पहले फिलिंग कर लेते हैं। फिलिंग करने के बाद जो है हम लोग एंड में और कुछ लीव्स निकालेंगे। तो हमारी डिज़ाइन की फिलिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो अब एक लाइन देकर इसे हम लोग थोड़ा सा कंप्लीट करने के बाद अब हम जो है वो लीफ के डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। तो लीफ के डिज़ाइन देने के लिए सबसे पहले हम लोग आउटलाइन बना लेंगे, एक रेफरेंस बना लेंगे ताकि इधर उधर हमारी लीफ ना जाए, शेडिंग अच्छे से हो और वो प्रॉपर सीरीज़ में निकले। अब जब हमारी आउटलाइन कंप्लीट हो गई है तो हम लोग इसको दोनों साइड से फिल कर लेंगे। तो इसी तरीके से कंप्लीट करते हुए हम अपनी जो है सारी लीव्स को इसी तरीके का लुक देंगे और इसी तरीके से सभी लीफ की हम लोग फिलिंग करते चलेंगे। तो एक जो सीरीज़ है वो कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी वाली भी हो चुकी है और हम तीसरी वाली लीफ की जो डिज़ाइन है उसको कंप्लीट करते हैं। अब इधर करने के बाद जो है हम लोग थोड़ा सा आ, थोड़े से डॉट दे के इसको डेकोरेट कर देंगे ताकि वो और बेहतर लगे। और इसके साथ अब जो है हम लोग इस डिज़ाइन को थोड़ा सा फिनिशिंग टच देंगे, तो उसके लिए थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे शेडिंग करेंगे और वहाँ पे एक स्पाइरल लुक देंगे और डॉट के साथ इसको कंप्लीट करेंगे। अब इधर से देने के बाद दूसरी साइड से भी हम लोग थोड़े से अप्स एंड डाउन्स लाइंस बना लेंगे पतली पतली सी शेडिंग के जैसे, और उसमें भी हम लोग थोड़ा सा एक स्पाइरल लुक देंगे क्रिस क्रॉस लाइन बनाकर। और वो कंप्लीट हो जाने के बाद अब जो है यहाँ पे थोड़ा सा खाली लग रहा है तो इसको खाली नहीं रहने देंगे हम लोग, इसको भी हम लोग कंप्लीट करेंगे थोड़ा सा इसमें हम्स वगैरह देकर और थोड़ी सी शेडिंग स्पाइरल की जो शेडिंग है स्पाइरल शेडिंग करेंगे और वो हम लोग बहुत लाइट रखेंगे, एकदम डार्क नहीं करेंगे। स्पाइरल जो है एक शेड में देने के बाद जो है हम लोग यहाँ पे कुछ डॉट देकर इसकी फिलिंग को पूरा कर लेंगे और यहाँ पे जो है हमारी मेहंदी का लुक जो है वो कंप्लीट होता है। सो ये है हमारी मेहंदी का फाइनल लुक। हमारी वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी को thank you so much और हमारे साथ यूं ही बने रहिएगा। Thank you so much.